दीपो का त्योहार दिपावली ग्राम पंचायत चांबी के गाओ नाटन निवासी यश्वन सिंग के ले काली रात के रूप में आया मामले में बीती देराद यश्वन सिंग के चार मंजिला रिहाईशी मकान में आग लगने से उसका लगब दसलाक रुपे का समान जलकर राख हो गया जानकारी के अनुसार रविवार देराज, जीला मंदी के सुन्दनगर उपमंदल की ग्राम पंचायत, चांबी के गाउन नाटन निवासी यश्वन सिंग पुत्र बंगाली राम के चार मंजिला पक्के मकान में आग लगई पीडित यश्वन सिंग बंसल टेंट हाउस के नाम से समारों में टेंट का विवसाय करता है इस हाथसे में यश्वन सिंग के घर में रखे सामान, LCD, कंप्यूटर, कपड़े सही, DJ का समान जलकर राक बन गया मामले की सूचना मिलते ही, BSL कलॉनी प्रभारी, प्रकाश्चन मिश्रा वे, SDM सुन्दनगर, राहुल चोहन ने मौके के हालात का जायजा लिया घटना की सूचना मिलने के बाद, BSL फाइर ब्रीगेट के जवानों ने मौके पर कड़ी मशकत के बाद काबू पाया और आग को आगे बढ़ने से रोग दिया उधर मामले की पुष्टी करते वे, थाना प्रभारी, BSL कलॉनी सुन्दनगर प्रकाश्चन मिश्रा ने कहा कि पुलिस ने मौके पर पहुंचकर हालात का जायजा ले लिया है उन्होंने कहा कि हाथसे में यश्वन सिंग का लगबग 10 लाक रुपे का नुकसान हो गया है उन्होंने कहा कि प्रारंबिक जांच के अनुसार आग लगने के कारण पटाखो द्वारा प्रतीत हो रहा है पुलिस द्वारा मामले की जान चारी है उस मकान में जो है वो आगल लगी है तो जिसना पर अपने फार्वर्ग्राइब को भी सुचित किया गया और वो मौका पर उनको भी लगया और मैं भी अपने पुलिस दिवानों के साथ जो है मोकार पहुंचा तो देखा कि नर्टन गाउं के पास जो है एक चार मंजला में कान है पक्का मेकान चार मंजला बना होगा और जिसके टॉफ लोर में जो है वो एक पिछावाले कमरे में जिसके काफी समानुन के यूज का समन कपड़ विगरा और अमारीव लगाए रखे उसमें जुथ हो आगल यह थी क्योंकि जो बहार से अबी मकान अंडर कंस्ट्रक्शन है उसकी रिपेर चलिए है जो बाहर की खिड़के हैं अभी उसमें जो है उसमें जो है दरबजे नालगा रखे हैं और खुली है तो शाहिद राग को कहीं पटाके वगरा किसे ने चलाये होंगे तो कहीं पटाके की वाइस से जो है कोई और वह आग कि जा रही है और जैसे भी आगे सूर्ट होगी करवया में लाई जा रही है लाइव टाइम्स टीवी के लिए सुन्दा नगर से निते सैने की रिपोर्ट